तो देखो बच्चों, हम लोगों की जो क्लास चल रही थी, लास्ट क्लास के अंदर मैंने क्या-क्या बातें बताई थी उसका एक शॉर्ट रिकैप देख लेते हैं ताकि आपको उसको, अ, रिमाइंड करने में दिक्कत नहीं आए। तो देखो बच्चों, मैंने क्या बातें बताई थी आपको। अकाउंटेंसी के सारे चैप्टर्स का डिस्कशन किया था, फिर उसके बाद अपन ने बात करी थी fundamental of partnership की। तो अगर मैं बात करूँ, ये चैप्टर जो अपन ने स्टार्ट किया था fundamental of partnership, इसमें मैंने आपको बताया था तीन तरीके के फॉर्म ऑफ बिजनेस होते हैं, जैसा कि आप देख सकते हो इस पिक्चर में भी। एक होता है सोल प्रोप्राइटरशिप, एक होता है पार्टनरशिप और एक होता है कंपनी। सोल प्रोप्राइटरशिप के अंदर क्या होता है? सोल प्रोप्राइटरशिप में होता है जब हम अकेला एक कोई भी पर्सन जब अपने बिजनेस को करता है, अकेला ही कैपिटल इन्वेस्ट करता है, अकेला ही प्रॉफिट भी एंजॉय करता है, यानी जो भी मैनेज करने वाला मालिक है, जो ओनर है, वो अकेला होता है, तो उसको हम सोल प्रोप्राइटरशिप कहते हैं। फिर अपन ने बात पढ़ी थी पार्टनरशिप के बारे में। पार्टनरशिप में कम से कम दो लोगों का होना ज़रूरी होता है। जैसे पार्टनर, सोल प्रोप्राइटरशिप में दस लाख रुपए लगा के अकेले ने बिजनेस स्टार्ट किया था, लेकिन पार्टनरशिप में वही कैपिटल दोनों पार्टनर्स के बीच में डिस्ट्रीब्यूट हो जाती है पाँच पाँच लाख रुपए। कल को मान लो बिजनेस अगर डूब भी जाता है तो एक आदमी का नुकसान कंपैरेटिवली कम होता है, क्योंकि सोल प्रोप्राइटरशिप में वो अकेला ही नुकसान को झेलता है और पार्टनरशिप के अंदर कम से कम, अ, डिस्ट्रीब्यूट करने वाले दो लोग होते हैं। कंपनी का कंसेप्ट पढ़ना ही अपन ने बाद में। मैंने आपको उसके बाद बताया था कि हमने 11th क्लास में जब तक पढ़ा था वो पढ़ा था कि सोल प्रोप्राइटरशिप में ट्रेडिंग अकाउंट बनता है, पीएनएल बनता है, बैलेंस शीट बनती है। और फिर मैंने बताया था पार्टनरशिप के अंदर भी ट्रेडिंग पीएनएल और बैलेंस शीट, यही सारी चीज़ें बनेंगी और इसके साथ साथ पीएनएल अप्रोप्रिएशन अकाउंट भी बनेगा। जैसा कि आपने देखा था, मैंने बताया यहाँ पर हमको फॉलोइंग अकाउंट्स आर प्रिपेयर होंगे, कौन से, एक तो profit and loss appropriation account और दूसरा अपन ने देखा पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट। मैंने आपको यहाँ पे profit and loss appropriation account का पूरा फॉर्मेट भी बताया था कि प्रॉफिट एंड लॉस अप्रोप्रिएशन में बताया कि डेबिट साइड में आता है इंटरेस्ट ऑन कैपिटल, सैलरी जो भी आप पार्टनर को देंगे वो सब चीज़ें आएंगी। इंटरेस्ट ऑन कैपिटल आपने पार्टनर को दिया, सैलरी दी पार्टनर को, कमीशन दी, उससे इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग चार्ज किया, वो सब चीज़ें आएंगी। फिर मैंने आपको हिस्ट्री बैकग्राउंड के हिसाब से बताया कि 11th क्लास में जब आप ट्रेडिंग एंड पीएनएल अकाउंट बनाते थे, वहाँ पर हम फैक्ट्री से लिंकअप चीज़ों को ट्रेडिंग अकाउंट में दिखाते थे, ऑफिस से लिंकअप चीज़ों को पीएनएल अकाउंट में दिखाते थे। तो अब उसी का ही एक्सटेंशन होगा पीएनएल अप्रोप्रिएशन अकाउंट, और पीएनएल अप्रोप्रिएशन अकाउंट में आप पार्टनर से लिंकअप चीज़ों को दिखाओगे। जैसे कि ग्रॉस प्रॉफिट होता है, ग्रॉस प्रॉफिट सीडी बीडी में ट्रांसफर होता है, वैसे यहाँ पर नेट प्रॉफिट सीडी भी बीडी में ट्रांसफर होता है आपका पीएनएल अप्रोप्रिएशन में। तो ये जो नेट प्रॉफिट बीडी हम पीएनएल अप्रोप्रिएशन अकाउंट में लिख रहे हैं, आप ऊपर वाला फॉर्मेट में जो देख सकते हो, ये और कुछ नहीं है, ये उप-, इससे ऊपर, इससे पहले जो पीएनएल अकाउंट बनाया हुआ है उसी का ही नेट प्रॉफिट ट्रांसफर किया हुआ है। यहाँ पर क्राइटेरिया यही है कि पीएनएल अप्रोप्रिएशन अकाउंट में पार्टनर से रिलेटेड जितनी भी चीज़ें होती हैं वो सारी आती हैं।
और मैंने ये पॉइंट के रूप में आपको लिखवा भी दिया था। It is to be noted that all those items which are related to partners will be recorded in the profit and loss appropriation account, and all those items which are not related to partner, all those items which are not related to partner will not be recorded in profit and loss appropriation account, it will be recorded in the profit and loss account. यानी जो चीज़ें पार्टनर से लिंकअप नहीं है उसके लिए सेपरेट पीएनएल अकाउंट बनाया जाता है, जो पार्टनर से लिंकअप है उसके लिए पीएनएल अप्रोप्रिएशन बनाया जाता है। एग्जाम्पल के तौर पे मैंने आपको बताया था, यहाँ पर अगर हम एग्जाम्पल की बात करें तो ये एग्जाम्पल मैंने आपको समझाया था कि अगर आप पार्टनर को कमीशन दे रहे हो तो वो पीएनएल अप्रोप्रिएशन अकाउंट में आएगी क्योंकि वो पार्टनर है। लेकिन अगर हम मैनेजर को कमीशन दे रहे हैं तो मैनेजर कमीशन जो है वो पीएनएल अप्रोप्रिएशन अकाउंट पे नहीं आएगी, वो पीएनएल अकाउंट में आएगी क्योंकि मैनेजर पार्टनर नहीं है। तो देखो ये तो थी सारी अब तक की बातें। अब हम जो बात पढ़ने जा रहे हैं आगे को, आगे के कंसेप्ट को जो हम पढ़ने जा रहे हैं वो है पार्टनरशिप डीड के ऊपर। तो अब आप सबसे पहले तो आप हेडिंग डालें कि पार्टनरशिप डीड। तो मैंने आपको बताऊंगा कि ये पार्टनरशिप डीड क्या होती है। पार्टनरशिप डीड, ठीक है। तो देखो आप पार्टनरशिप डीड को समझने के लिए आप इस तरीके से समझें। देखिए ये दो पार्टनर हैं, ये पार्टनर ए है, ये पार्टनर बी है, ठीक है। अब हुआ क्या, इनमें दोनों में, इनमें दोनों में दोनों पार्टनर्स के बीच में आपस में अच्छी म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग थी, ठीक है। म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग इनमें अच्छी थी, तो आपस में फ्रेंड है, ये दोनों आपस में फ्रेंड्स हैं, फ्रेंड भी हो सकते हैं, आपस में ब्रदर भी हो सकते हैं, पार्टनरशिप तो किसी के बीच में भी हो सकती है, है ना। तो दोनों आपस में फ्रेंड्स हैं, अंडरस्टैंडिंग थी इनमें, तो अंडरस्टैंडिंग थी तो आपस में किसी तरीके का कोई एग्रीमेंट करने की इनको ज़रूरत नहीं लगी, ठीक है। भाई एग्रीमेंट क्या चीज़ होती है, कल को फ्यूचर में मान के चलिए हुआ ये, ऐसे एग्जाम्पल के तौर पे मैं बात बता रहा हूँ कि ऐसा झगड़ा हो सकता है, ऐसे डिस्प्यूट अराइज हो सकते हैं इनके अंदर। किस तरीके के डिस्प्यूट अराइज हो सकते हैं आपस में, ये जैसे एग्जाम्पल के तौर पे मान के चलिए इसने लगाए टेन लाख रुपीज़, इसने लगाए फाइव लाख रुपीज़, ठीक है, लेकिन काम पैसा कम लगाया लेकिन काम ज़्यादा करता है, काम ज़्यादा करता है, देख भी रहे हो आप, सूट वूट पहन के खड़ा हुआ है, काम ज़्यादा करता है, लेकिन इसने पैसे ज़्यादा लगाए हैं लेकिन काम ज़्यादा करता है, सॉरी काम कम करता है, ये काम कम, पैसे ज़्यादा लगाए हैं काम कम कर रहा है, उसने पैसे कम लगाए हैं काम ज़्यादा कर रहा है। फ्यूचर में क्या होता है, अभी तो देखो इनकी अच्छी म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग है, लेकिन फ्यूचर में क्या हुआ कि कल को अगर ये प्रॉफिट कमाते हैं, मान के चलिए प्रॉफिट कमाया इन्होंने टेन थाउजेंड रुपीज़ का, तो हो सकता है कि आपस में इनमें झगड़ा हो जाए, ये बोले कि मैं ज़्यादा प्रॉफिट लूँगा क्योंकि काम ज़्यादा मैं करता हूँ, हो सकता है ये बोले कि मैं ज़्यादा प्रॉफिट लूँगा, मैं आ, मैंने पैसे ज़्यादा लगाए हैं, है ना। तो इस डिस्प्यूट से बचने के लिए हम क्या काम करते हैं, पहले से ही एक एग्रीमेंट कर लेते हैं पार्टनरशिप के बीच में, पार्टनर्स के बीच में एग्रीमेंट कर लेते हैं।
जिसे अपन पार्टनरशिप एग्रीमेंट बोलो या पार्टनरशिप डीड बोलो, एक ही बात होती है। पार्टनरशिप एग्रीमेंट बोलें या पार्टनरशिप डीड बोलें, पार्टनरशिप डीड, ठीक है, पार्टनरशिप डीड बोल सकते हैं इसको अपन। तो अब इसकी डेफिनेशन लिखवा देता हूँ, हालाँकि आपको ये बात तो समझ में आ गई कि पार्टनरशिप डीड क्या है, पार्टनरशिप, अ, एग्रीमेंट क्या है, कि फ्यूचर में होने वाले डिस्प्यूट से बचने के लिए हम क्या काम करते हैं, पार्टनरशिप डीड रखते हैं, ठीक है। तो लिखें इसके अंदर इसका, अ, जो है मीनिंग लिखें, लिखें यहाँ पर, लिखें बच्चों, देखो partnership deed, partnership deed is a written agreement, partnership deed is a written agreement, partnership deed is a written agreement between the partners in which all the things are mentioned, in which all the things are mentioned to avoid future disputes. फिर आगे लिखें points to be mentioned in, in partnership deed. अब कौन-कौन से पॉइंट्स मेंशन होते हैं पार्टनरशिप डीड के अंदर वो देखेंगे। फर्स्ट, नेम ऑफ बिजनेस, आपके बिजनेस का नेम क्या है, नेचर ऑफ बिजनेस है ना, और name of partner, name of partners आ गया, how much interest on capital will be given to the partner, how much salary, salary और commission will be given to the partner, how much interest on drawing will be charged from partner.
What will be the profit sharing ratio, what will be the profit sharing ratio, है ना, और either in case partner given loan to the firm, either interest on loan given to partner or not। तो देखो ये सब चीज़ें हैं, देख लिया। देखो ये है पार्टनरशिप डीड का मीनिंग। अब आप देख लो, मैं आपको फिर समझा देता हूँ पार्टनरशिप डीड क्या चीज़ है, पहले तो इसको देख लो एक बार आप लोग। ये देखिए partnership deed, partnership deed is a written agreement, एक रिटन एग्रीमेंट है ये, किसके बीच में, बिटवीन द पार्टनर्स, पार्टनर्स के बीच में रिटन एग्रीमेंट होता है, in which all the things are mentioned to avoid future dispute. Future में डिस्प्यूट अराइज ना हो उसके लिए हम सारी चीज़ें मेंशन करके रखते हैं, कि जैसे मेंशन करके रखते हैं कि बिजनेस का नेम क्या है, ठीक है, बिजनेस का नेचर क्या है, ठीक है, पार्टनर्स के नाम क्या है, किस पार्टनर को कितना इंटरेस्ट ऑन कैपिटल दिया जाएगा, ये देखिए किस पार्टनर को कितना इंटरेस्ट ऑन कैपिटल दिया जाएगा, किस पार्टनर को कितनी सैलरी दी जाएगी, कितनी कमीशन दी जाएगी, किस पार्टनर से कितना इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग चार्ज किया जाएगा, है ना, इनका प्रॉफिट शेयरिंग रेशो क्या रहेगा, लॉस शेयरिंग रेशो क्या रहेगा, profit and loss sharing ratio, what will be the profit sharing ratio and loss sharing ratio, दोनों ही होने चाहिए, ये डिसाइडेड होना चाहिए पहले से ही, ठीक है। In case partner has given loan to the firm, अगर पार्टनर ने फर्म को लोन दिया है, ठीक है, तो उससे इंटरेस्ट ऑन लोन कितना उससे चार्ज करेंगे, कितना नहीं करेंगे, यानी वो सारी बातें जो हमें लगता है कि हाँ ये बातें डिस्प्यूट अराइज कर सकती हैं, वो सारी बातें हम पहले से ही डिसाइड करके रखेंगे पार्टनरशिप एग्रीमेंट में। लेकिन देखिए कई बार क्या होता है, कई बार ऐसा होता है कि पार्टनर्स जो होते हैं ना, वो आपस में आपस में पार्टनरशिप जब डीड नहीं रखते हैं, कई बार ऐसा होता है पार्टनर्स आपस में पार्टनरशिप डीड नहीं रखते और अपना स्टार्ट कर देते हैं अपने बिजनेस को, ठीक है, पार्टनरशिप डीड नहीं रखते, तो उस केस के अंदर क्या होता है वो मैं आपको बात बताता हूँ। तो देखो बच्चों, अब क्या था कि जैसे ये अपन ने अपन सारी बात पढ़ी कि पार्टनरशिप डीड क्या होता है। कई बार क्या होता है कुछ रूल्स एप्लीकेबल होते हैं in the absence of partnership deed. तो यहाँ डालें, कई बार ऐसा होता है जैसे दो पार्टनर हैं, जैसे मैंने आपको बताया था ये पार्टनर ए है, ये पार्टनर बी है। शुरू में तो इनकी म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग अच्छी थी, ठीक है, लेकिन इन्होंने क्या काम किया कि आपस में पार्टनरशिप डीड नहीं रखी, नो पार्टनरशिप डीड।
कोई पार्टनरशिप डीड नहीं रखी, और झगड़ा करते हुए, झगड़ा हो गया इनमें, झगड़ा झगड़ा हो गया, झगड़ा करते हुए सीधा कहाँ पहुँच गए दोनों मिलकर, सीधा कहाँ पहुँच गए, कोर्ट में, ठीक है, कोर्ट में पहुँच गए जज साहब के सामने, ठीक है। ये जज साहब के सामने दोनों पार्टनर बैठे हुए हैं। अब ये दोनों पार्टनर साहब क्या बात बोलते हैं, दोनों पार्टनर इस बात को बोल रहे हैं कि साहब मेरे को तो है ना इंटरेस्ट ऑन कैपिटल इतना चाहिए था, मैं ज़्यादा काम करता हूँ, है ना, मुझे सैलरी इतनी चाहिए, मैं ज़्यादा काम करता हूँ। वो कह रहे हैं नहीं मैंने पैसे ज़्यादा लगाए हैं, मुझे ज़्यादा चाहिए। तो इस तरीके के झगड़े कर सकते हैं ये। तो अब झगड़ा करते हुए अगर ये कोर्ट में पहुँच जाते हैं तो जज साहब कहते हैं कि साहब अब तो सबसे पहले पूछेंगे क्या तुमने पार्टनरशिप डीड रखी थी, क्या तुमने पार्टनरशिप डीड रखी थी? तो अब ये बोलेंगे नहीं साहब नहीं, पार्टनरशिप डीड तो हमने नहीं रखी। अब पार्टनरशिप डीड नहीं रखी है तो ऐसे केस के अंदर रूल्स एप्लीकेबल होंगे, रूल्स एप्लीकेबल होंगे किसके, rules applicable in partnership act 1932। Partnership act 1932 के अंदर कुछ रूल्स दे रखे हैं, वो एप्लीकेबल होंगे, ठीक है। तो ये देखो यहाँ पर अपन हेडिंग डाल देते हैं, rules applicable in the absence of partnership act, in the absence of partnership deed, act नहीं, partnership deed, in the absence of partnership deed. तो सबसे पहले तो क्या पूछा जज साहब ने, जज साहब ने पूछा कि क्या तुम दोनों ने पार्टनरशिप डीड रखी हुई थी? तो इनका जवाब था नहीं साहब हमने पार्टनरशिप डीड तो नहीं रखी थी। तो बोले ठीक है, तो अब पार्टनरशिप डीड अगर नहीं रखते हो तो ऐसे केस के अंदर जो जज साहब बैठे हैं वो क्या फैसला देंगे? देखो भाई दोनों पार्टनर ये चीज़ समझ लो कि ना तो तुम्हें कोई इंटरेस्ट ऑन कैपिटल मिलेगा, दोनों सुन लो कि ना तो तुम्हें दोनों को कोई इंटरेस्ट ऑन कैपिटल मिलेगा, ना तुम्हें कोई सैलरी मिलेगी, ठीक है, ना तुम्हें कोई कमीशन मिलेगी, है ना, और प्रॉफिट और लॉस इक्वल इक्वल शेयर होगा। ये मैं नहीं करा, ये जज साहब ने बोला क्योंकि पार्टनरशिप एक्ट 1932 के अंदर ऐसा नियम है, ऐसा रूल लिखा हुआ है और वही रूल अपन को एप्लीकेबल करना पड़ेगा। तो याद रखना क्वेश्चन के अंदर अगर ऐसा आ गया कि पार्टनरशिप डीड नहीं है पार्टनर्स के बीच में, तो ये आप लोगों को भी पता होना चाहिए इस बात का कि क्वेश्चन के अंदर अगर लिखा हुआ है कि इंटरेस्ट ऑन कैपिटल दो या सैलरी दो या कमीशन दो, तो आप नीचे नोट के रूप में लिख कर आएँगे as there is a no partnership deed between the partner, therefore interest on capital, salary, commission will not be given. Profit and loss कैसा शेयर होगा, इक्वल इक्वल शेयर होगा, ठीक है। और यदि किसी पार्टनर ने फर्म को लोन दिया है तो उसको उसके ऊपर 6% की रेट से इंटरेस्ट दिया जाएगा, ऐसा नियम है। तो वो नियम के हिसाब से अपन को इसके अंदर चलना पड़ेगा, ठीक है। तो देखो मैं लिखवा देता हूँ, rules applicable in the absence of partnership deed, लिखें यहाँ पर rules applicable in the absence of partnership deed. तो लिखें, if there is no partnership deed between the partners, if there is no partnership deed deed between the partners, then no, then no interest on capital, then no interest on capital, salary, commission will be given to partner. And no interest on drawing, and no interest on drawing will be charged from partner. ठीक है, तो क्या लिखा मैंने यहाँ पर, if there is no partnership deed, देखो मैंने इसको हेडलाइट भी कर दिया, if there is no partnership deed between the partner, partnership deed नहीं है तो ऐसे केस के अंदर क्या करोगे, no interest on capital, no salary, no commission will be given. ठीक है, और no interest on drawing will be charge, और ना ही कोई इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग चार्ज किया जाएगा। ये ध्यान देने वाली बात है। और हाँ, किसी भी पार्टनर ने अगर फर्म को लोन दिया है तो हाथ का निशान डाल के लिखें, if any of the partner has given loan to the firm, any of the partner, any of the partner has given loan to the firm, firm, then interest on loan will be given, interest on loan will be given to to that partner at the rate six percent per annum. ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि अगर किसी भी पार्टनर ने फर्म को लोन दिया है तो उसको आप सिक्स परसेंट पर एनम की रेट से इंटरेस्ट ऑन लोन देंगे। इंटरेस्ट ऑन लोन कितना देंगे? सिक्स परसेंट पर एनम की रेट से। ये कब होता है? Rules applicable in the absence of partnership deed. याद रखना एब्सेंस ऑफ partnership डीड पे। तो ये सारे नियम जब तक अपन को याद नहीं होंगे हम उसको अच्छे तरीके से नहीं समझ पाएँगे, ठीक है। अच्छा, अब मैं आपको एक नोट के रूप में एक बात और लिखवाने जा रहा हूँ, उम्मीद है यहाँ तक आपने लिख लिया होगा सारा। अब नोट के रूप में एक बात और लिखो, लिखो यहाँ पर हाथ का निशान डालें। ये चीज़ ध्यान रखें आप कि इंटरेस्ट ऑन लोन को हमेशा हम माना इंटरेस्ट ऑन लोन आप किसको देते हो, पार्टनर को देते हो, उसके बावजूद भी इंटरेस्ट ऑन लोन को हम profit and loss appropriation account में नहीं दिखाते, हम इसको पी एन एल अकाउंट में दिखाते हैं। It is to be noted that, it is to be noted that if any of the partner, any of the partner has given interest on loan, then interest on loan will be recorded in, then interest on loan will be recorded in, कहाँ पे रिकॉर्ड करते हैं? Profit and loss account, profit and loss account, not in profit and loss appropriation, appropriation, ठीक है। ब्रैकेट में लिखें in spite of that, in spite of that it is given to partner. बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है बच्चों, यूजुअली बच्चे इस बात में गलती कर जाते हैं। मैंने क्या लिखवाया है, ये नोट करने वाली बात है क्या कि if any of the partner has given, क्या दे रहे हो आप, इंटरेस्ट ऑन लोन अगर दे रहे हो किसी भी पार्टनर को, ठीक है, इंटरेस्ट ऑन लोन अगर आप दे रहे हो, then interest on loan will be recorded in, कहाँ रिकॉर्ड करोगे, recorded in profit and loss account. आप किसको दे रहे हो इंटरेस्ट ऑन लोन, पार्टनर को दे रहे हो, उसके बावजूद भी इसको हम प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में दिखाते हैं, not in profit and loss appropriation account.
Profit and loss appropriation account में नहीं दिखाते, ये एक्सेप्शन है। चाहो तो यहाँ पे लिख लो एक्सेप्शन, ये एक एक्सेप्शन है, है ना। In spite of that it is given to partner. ऐसा क्यों, ऐसा क्यों करते हैं? देखो ऐसा इसलिए करते हैं, इसको मैं एक्सप्लेन करता हूं इस डायग्राम से। ऐसा मैं इसको एक्सप्लेन कर रहा हूं इस डायग्राम से। मान के चलो ये एक पार्टनर है, ये है पार्टनर ए, ये है पार्टनर बी। इन दोनों का ये पार्टनरशिप बिजनेस था। अब इन दोनों को पार्टनरशिप बिजनेस के अंदर पैसे की जरूरत पड़ी, इनका पार्टनरशिप बिजनेस था। अब इनको क्या जरूरत पड़ी? पैसे की जरूरत पड़ी दोनों पार्टनर्स को, है ना। तो इन पार्टनर ने क्या डिसाइड किया कि चलो एक काम करते हैं, बैंक से जाके लोन लेकर आते हैं। तो इन्होंने डिसाइड किया चलो हम कल जाऊंगा मैं बैंक में जाके लोन लेकर आ जाएंगे, है ना। तो आपस में डिसाइड कर लिया कि बैंक से लोन लेकर आएंगे। तो वहीं पर ही क्या बात हुई, जब अगले दिन सुबह ए जब लोन लेने जा रहा था बैंक से, तो इसके दिमाग की बत्ती जली। इसने सोचा कि क्यों ना एक काम करूं कि ये ए जो है हमारी जो पार्टनरशिप फर्म है जो बैंक से लोन लेने जा रही है, क्यों ना मेरे, मेरे जो वाइफ के पास, मेरी वाइफ के पास मेरा पर्सनली पैसा पड़ा हुआ है, मैं इसको ये बात बोलूँ कि तुम बाहर से लोन लेने जा रहे हो, क्यों ना मैं ही तुम्हें पर्सनली अपना लोन दे देता हूँ। तो इसको क्या बात बोला, इस, इसको ये बात पता है कि मेरे पास पर्सनली मेरे पास पैसा पड़ा हुआ है, वाइफ के पास पैसा पड़ा हुआ है, तो मैं इसको ये बात बोलता हूँ कि मैं एज अ कैपिटल पैसा नहीं लगा रहा हूँ, तुम ये मान के चलो जो बैंक से पैसा लेने जा रहे थे तो वो एक काम करते हैं पार्टनरशिप फर्म को है ना मैं पर्सनली लोन दे देता हूँ, पर्सनली लोन दे देता हूँ, एज अ कैपिटल नहीं दे रहा, एज अ कैपिटल नहीं, अगर एज अ कैपिटल दूंगा तो फिर तो वो इंटरेस्ट ऑन कैपिटल हो जाएगी, एज अ कैपिटल नहीं एज अ लोन दे रहा हूँ। तो जो पैसा मैं बैंक से लेने जा रहा था तो मेरे पार्टनर ने क्या बोला ठीक है मैं ही तुम्हें लोन दे देता हूं, लेकिन मुझे पार्टनर समझ के मत लो, मुझे ये लोन जो ले रहे हो ना वो थर्ड पर्सन समझ के लो। तो इसने क्या सोचा कि ठीक है मैं बैंक से लोन लेने जाऊंगा, बेटर ये है कि अगर फर्म को ये थर्ड पर्सन बन के लोन दे रहा है तो तू दे दे लोन दे दे फर्म को थर्ड पर्सन बन के, एज अ थर्ड पर्सन। तो अब पार्टनरशिप जब आपस में जब इनमें झगड़ा हो गया था, तो जब ये कोर्ट में पहुंच गए थे तो जज साहब ने पूछा कि अच्छा तुमने फर्म को लोन भी दिया था, एक पर्टिकुलर पार्टनर से पूछा अच्छा तुमने फर्म को लोन भी दिया था, तो पार्टनर ने बोला हाँ मैंने फर्म को लोन दिया था। तो ऐसे केस के अंदर जज साहब का एक सॉफ्ट कॉर्नर होता है कि तुमने अगर, जज साहब कहेंगे कि अगर तुमने फर्म को एज अ थर्ड पर्सन मानते हुए लोन दिया है ना, तो आपको ऐसे केस के अंदर हम एक सॉफ्ट कॉर्नर प्रोवाइड प्रोवाइड करेंगे और आपको इंटरेस्ट ऑन लोन जो है उसके ऊपर सिक्स परसेंट पर एनम की रेट से इंटरेस्ट, आपको जो लोन आपने दिया था एज अ थर्ड पर्सन समझते हुए हम आपको उसके ऊपर इंटरेस्ट ऑन लोन देंगे सिक्स परसेंट पर एनम की रेट से, है ना। इसके बावजूद भी कि डीड में लिखा हुआ है कि नहीं लिखा हुआ, ऐसा पार्टनरशिप एक्ट में लिख दिया गया कि अगर किसी पार्टनर ने फर्म को लोन दिया तो उसको सिक्स परसेंट पर एनम की रेट से इंटरेस्ट ऑन लोन दिया जाएगा। अब आप खुद सोचें ना कि ये जो फर्म को लोन दे रहा है एज अ थर्ड पर्सन समझ के दे रहा है ना, एज अ थर्ड पर्सन मानते हुए दे रहा है, एज अ पार्टनर मानते हुए तो नहीं दे रहा ना। तो जब एज अ पार्टनर मानते हुए दे ही नहीं रहा तो हम इसको profit and loss appropriation account में क्यों दिखाएँ? हम इसको प्रॉफिट एंड लॉस अप्रोप्रिएशन में क्यों दिखाएँ? फिर तो हमें इसको कहाँ पर दिखाना चाहिए? प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में दिखाना चाहिए ना, क्योंकि वो एज अ पार्टनर बन के जब दे ही नहीं रहा, उसका नाम ही तो है केवल interest part, interest on loan to partner, खाली लिख रहे हैं, लेकिन वो दे किस, क्या, किस हैसियत से रहा है? थर्ड पर्सन की हैसियत से रहा है, एज अ पार्टनर की हैसियत से नहीं दे रहा है। तो इंटरेस्ट ऑन लोन जो है, अगर आप पार्टनर को भी दे भी रहे हो, उसके बावजूद भी हम इसको कहाँ पर दिखाते हैं? हम इसको दिखाते हैं पीएनएल अकाउंट के अंदर, ऐसा नियम है, ठीक है। और इसके बारे में हालाँकि मैं डिटेल में चर्चा करूँगा, आगे जाके आएगा charge against profit, appropriation against profit, तो वो सारी चर्चाएँ अपन ने वहाँ पर करनी है। तो हाल फिलहाल आप इस नियम को मानते हुए चलेंगे कि अगर किसी भी पार्टनर ने फर्म को लोन दिया है तो उसको उसके ऊपर सिक्स परसेंट पर एनम की रेट से इंटरेस्ट दिया जाएगा, ठीक है। और उसको इंटरेस्ट ऑन लोन को आप पीएनएल अकाउंट में दिखाएँगे, ना कि profit and loss appropriation account में। तो उम्मीद करता हूँ यहाँ तक की बात आपको अच्छी तरीके से क्लियर हुई होगी। तो चलिए बच्चों, अब मैं आपको करवाता हूँ एक एग्जांपल इसका, ताकि आप पीएनएल अप्रोप्रिएशन अकाउंट को समझ पाएँ कि पीएनएल अप्रोप्रिएशन अकाउंट क्या है, ठीक है। तो चलो इसको लिखते हैं, समझते हैं इस एग्जाम्पल को। और पहले तो लिख लो एग्जाम्पल में क्या-क्या चीज़ें हैं। तो लिखो Shiv and Hari entered into partnership on first April two thousand thirteen. लिखें यहाँ पर Shiv and Hari entered into partnership on first April 2013, ठीक है। Shiv and Hari entered into partnership on 1st April 2013, contributing 5 lakh and 2 lakh respectively. Contributing rupees 5 lakh and rupees 2 lakh respectively. ठीक है, आगे लिखें Hari also introduced 1 lakh as an additional capital. Hari also introduced rupees 1 lakh. Hari also introduced rupees 1 lakh आगे लिखो बच्चों, अब हरी ऑल्सो इंट्रोड्यूस्ड, थोड़ा बड़ा कर देता हूँ फॉन्ट जिससे आप लोगों को दिखने में दिक्कत ना आए, ठीक है। Hari also introduced rupees 1 lakh as additional capital, ठीक है। आगे लिखें, on 1 July 2013, on 1 July 2013। आगे, they agreed to share profit and losses in the ratio three to two. They agree to share profits and losses in the ratio three to two. Next, following information is provided regarding partnership. Following information is provided regarding partnership. अब वो क्या इंफॉर्मेशन प्रोवाइड की गई है वो बता देता हूँ आपको। Shiv and Hari each are allowed salary of rupees. Shiv and Hari each are allowed salary of rupees 5000 per quarter, per quarter, ठीक है। नेक्स्ट, नेक्स्ट लिखें, interest on capital is allowed at the rate 8% per annum, eight, 8% per annum, and charge interest on drawing at the rate 10% per annum, ठीक है। आगे लिखें, drawings of Shiv and Hari, Shiv and Hari during the year, drawings of Shiv and Hari during the year were rupees 12,000 and 10,000, were rupees 12,000 and rupees 10,000. ठीक है, आगे respectively. Profits as on 31st March 2014, profit as at 31st March 2014 before the above mentioned adjustment, before the above mentioned adjustment is rupees one lakh ninety-six thousand. Prepare profit and loss appropriation account. ठीक है जी। तो चलिए बच्चों, इसके अंदर देखो हमें क्या बनाना है। इसके अंदर हमें बनाना है profit and loss appropriation account. ठीक है, तो profit and loss appropriation account का बना लेंगे अपन फॉर्मेट। तो चलिए, तो यहाँ पर आ जाएगा आपका पर्टिकुलर और अमाउंट, पर्टिकुलर एंड अमाउंट। तो चलिए, तो किस तरीके से करेंगे इसको, ठीक है जी। तो ये प्रॉपर आपका बन गया इसका फॉर्मेट, और ऊपर आप हेडिंग डाल दीजिए आंसर सॉल्यूशन लिखिए, सॉल्यूशन ऐसे, और ऊपर लिख दीजिए profit and loss appropriation account, profit and loss appropriation अकाउंट। अब देखिए profit and loss appropriation account का मैंने आपको फॉर्मेट भी बता ही दिया था, है ना, कि कौन कौन सी चीज़ें कहाँ कहाँ कैसे कैसे आती हैं। तो अब सबसे पहले देखो क्वेश्चन को मैं आपको पढ़ देता हूँ ताकि आपको पूरा क्वेश्चन समझ में आ जाए, फिर एक एक चीज़ करके अपन लिखते चले जाएंगे। लिखा Shiv and Hari enter into partnership on first April 2013 contributing 5 lakh, यानी इसने लगाए 5 लाख रुपीज, इसने लगाए 2 लाख रुपीज, ठीक है, respectively. Hari also introduce 1 lakh, Hari partner ने 1 लाख रुपीज एडिशनल कैपिटल के रूप में भी इंट्रोड्यूस किए हैं, और वो कब किए हैं, फर्स्ट जुलाई 2013 को, ठीक है। Profit and loss sharing ratio three to two है। जैसा कि मैंने आपको बताया था profit and loss appropriation account में अपन सैलरी दिखाते हैं, तो शिव और हरि दोनों को each allowed a salary of rupees three thou-, five thousand दे रहे हैं अपन, पर मंथ नहीं पर क्वार्टर दे रहे हैं। तो मैं आपको बता देता हूँ एक साल के अंदर 4 बार क्वार्टर होते हैं, तीन तीन महीने के आते हैं। तो जैसे अगर आप पर मंथ सैलरी होती है तो 12 से इंटू करते हैं ना, तो पर क्वार्टर अगर होता है तो हम 4 से इंटू करते हैं 12 महीने के निकालने के लिए, क्योंकि P N L appropriation for the year ended बनता है, फॉर द ईयर एंडेड बनता है, साल भर का बनता है। तो आपको क्या काम करना पड़ेगा यहाँ पर, यहाँ पर आपको क्या निकालना पड़ेगा, फॉर द ईयर एंडेड में आपको बारह महीने के सैलरी निकालनी पड़ेगी, ठीक है। तो जब क्वेश्चन के अंदर सैलरी दे रखी है तो क्यों ना अपन यहाँ पर सैलरी लिख ही दें, तो लिख देंगे यहाँ पर, लिखें टू सैलरी, शिव को भी दे रहे हैं और हरि को भी दे रहे हैं। 5000 रुपीज़ पर क्वार्टर है तो 5000 इंटू फोर तो ये हो जाएगी 20,000। ऐसे ही यहाँ पर इसको भी 5000 है, 5000 इंटू फोर तो यहाँ पर भी हो जाएगा 20,000, ठीक है। चलिए इसके बाद देखिए क्या लिखा हुआ है क्वेश्चन के अंदर। लिखा हुआ है हम इंटरेस्ट ऑन कैपिटल हमने देना है, कितना देना है, is allowed 8% per annum. Obvious सी बात है, देखो आपको क्वेश्चन के अंदर दे रखी है शिव की कैपिटल दे रखी है 5 लाख रुपीस की, देख पा रहे हैं आप यहाँ पर शिव की कैपिटल है 5 लाख रुपीस की और हरि की भी कैपिटल है 2 लाख रुपीस की, लेकिन एडिशनल कैपिटल भी है 1 लाख की, ये भी अपन को ध्यान देना है। तो इंटरेस्ट ऑन कैपिटल भी अपन को निकालनी है। क्वेश्चन के अंदर आपको इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग भी दे रखी है, तो इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग भी आपको निकालनी है। क्वेश्चन के अंदर इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग, देखो इंटरेस्ट ऑन कैपिटल निकालने के लिए कैपिटल दे रखा है, ड्राइंग्स इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग निकालने की आपको ड्राइंग दे रखी है शिव की और हरि की 12,000 एंड 10,000 दे रखी है। और अगर आपको याद हो तो मैंने आपको बताया था कि यहाँ पर जब आपको पी एन एल अप्रोप्रिएशन अकाउंट बनाया था तो आपको यदि याद हो तो मैंने बताया था यहाँ पर अपन बाई नेट प्रॉफिट बी डी करके लिखते हैं। तो ये देखो, ये हमारे देखो ऊपर जो हम लोगों ने यहाँ पर आप देख सकते हो, यहाँ पर देखो जो बाई नेट प्रॉफिट बी डी करके लिखा था वही नेट प्रॉफिट बी डी देखो अब यहाँ पर आएगा, वही वाला नेट प्रॉफिट बी डी यहाँ आएगा।
ठीक है, ये देखो यहाँ पर आएगा बाई नेट प्रॉफिट बीडी करके, ये जो क्वेश्चन के अंदर वन लाख नाइन्टी सिक्स थाउजेंड लिखे, ये वन लाख नाइन्टी सिक्स थाउजेंड ये वाले, ये ये बाई नेट प्रॉफिट बीडी करके आपके आएंगे। ठीक है, जस्ट सेकेंड, ये देखो ये आपके one lakh ninety six thousand by net profit BD करके यहाँ पर आएंगे, by net profit BD one lakh ninety six thousand. तो अब मैं अपनी अगली क्लास के अंदर आप लोगों को ये सिखाऊंगा कि किस तरीके से इंटरेस्ट ऑन कैपिटल निकालनी है, कैसे मंथ वाइज उसकी कैलकुलेशन होगी, कैसे हम इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग निकालेंगे, पी एन एल अप्रोप्रिएशन अकाउंट को पूरा करने के बाद फिर हम अगले के अगले टॉपिक के ऊपर अपने प्रोसीड करेंगे। उम्मीद करता हूँ यहाँ तक की बात अच्छी तरीके से क्लियर हुई होगी।